ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद आपको इस तरह से स्वाइप करना है।
देश भर में जब ऑनलाइन पेमेंट की शुरुआत हुई थी।
सो Hello Guys, मेरा नाम है Sajid Saifie and you are watching Technical Saifie. And guys, आज की इस video में मैं आपको Android मोबाइल की एक ऐसी कमाल की सेटिंग बताने वाला हूं जिसे अप्लाई करने के बाद आप अपने Android मोबाइल को और भी बेहतर तरीके से यूज़ कर पाएंगे। ये सेटिंग आपके लिए फ्यूचर में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, तो प्लीज़ आप इस video को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और आपको मेरी बताई सेटिंग पसंद आए तो प्लीज़ इस video को शेयर ज़रूर करें और चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए अभी हम वीडियो को शुरू करते हैं और अभी चलते हैं हम अपने मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। सो फाइनली गाइस, अभी हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देख रहे हैं, आपको मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे एक शॉर्टकट देखने को मिल रहा होगा और इसका क्या यूज़ है चलिए मैं आपको बताता हूं और आप इसको किस तरह से एक्टिवेट कर सकते हैं। तो गाइस, इसके लिए आपको मोबाइल की सेटिंग में आना है और मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद सर्च बार में आपको टाइप करना है एक्सेसिबिलिटी। और जैसे ही आप A double C E double S लिखते हैं उसके बाद यहाँ आपको एक्सेसिबिलिटी की एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी। सिंपली आपको करना क्या है, इसको टैप करना है। एंड जैसे ही आप इसको टैप करते हैं तो इसको टैप करने के बाद यहाँ आपके सामने एक्सेसिबिलिटी सेटिंग का जो मेनू है वो ओपन हो जाएगा। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में जो एक्सेसिबिलिटी बटन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, सिंपली आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। एंड जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको एक्सेसिबिलिटी बटन की जो सेटिंग है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। आप अपने हिसाब से इनको कस्टमाइज कर सकते हैं। फिलहाल मैंने इसको डिफॉल्ट पे रहने दिया है। अभी आपको आना है बैक एंड बैक आने के बाद और उसके बाद जो आपको एक्सेसिबिलिटी मेनू का ऑप्शन मिल रहा है सिंपली आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। एंड जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो इसके अंदर आपको यहाँ शॉर्टकट का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। सिंपली आपको यहाँ से इसे एक्टिवेट कर देना है। फिलहाल ये मेरा एक्टिवेट है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। जैसे ही मैंने इसको डीएक्टिवेट किया तो यहाँ जो मेरा एक ऑप्शन था वो ऑटोमेटिक यहाँ से हट गया। वेल, चलिए मैं यहाँ पर इसको फिर से एक्टिवेट कर देता हूँ। एंड जैसे ही मैं इसको एक्टिवेट करता हूँ तो यहाँ आपको एक पॉपअप विंडो देखने को मिलेगी। अभी आपको करना क्या है, अलाउ पर क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ आपको फिर से ओके पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही आप ओके पे क्लिक करते हैं तो ओके पे क्लिक करने के बाद अभी आपका जो ये शॉर्टकट है वो आपको शो हो जाएगा आपके मोबाइल की स्क्रीन पे। एंड सो यहाँ आपको एक सेटिंग का भी आइकन देखने को मिलेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद जो एक्सेसिबिलिटी मेनू सेटिंग का जो ऑप्शन है वो आपको और भी मिलेंगे, जैसे कि आप यहाँ इसको लार्ज बटन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए फिलहाल मैं यहाँ डिफॉल्ट रहने देता हूँ। एंड उसके बाद आपको बैक लेना है और जैसे ही आप बैक लेते हैं तो बैक लेने के बाद मेन मेनू में यहाँ आपको चार ऑप्शन मिलेंगे देखने को। आपको सिंपली करना क्या है, जो सेकंड वाला ऑप्शन है विजन का, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको सेलेक्ट टू स्पीक का एक ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको करना क्या है, इसको क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको फिर से जो शॉर्टकट का ऑप्शन है इसको एक्टिवेट कर देना है। फिलहाल ये मेरा एक्टिवेट है। चलिए मैं यहाँ इसको एक बार डीएक्टिवेट करके दिखाता हूँ। जैसे ही मैं इसको डीएक्टिवेट करता हूँ तो यहाँ जो मेरा एक सेकंड ऑप्शन था वो अभी यहाँ से हट चुका है। चलिए फिलहाल मैं इसको फिर से एक्टिवेट कर देता हूँ। वेल, उसके बाद यहाँ आपको एक पॉपअप विंडो आएगी, आपको फिर से अलाउ करना है और अलाउ करने के बाद फिर से इसको ओके पे क्लिक कर देना है और उसके बाद जो आपके दोनों ऑप्शन हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं मेरे मोबाइल में ये दोनों ही ऑप्शन एक्टिवेट हो चुके हैं। चलिए अभी हम फाइनली बात करते हैं कि एक्चुअली इसका यूज़ क्या है और ये क्या है और आप इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इसके लिए चलिए हम फिर से होम स्क्रीन पे चलते हैं और होम स्क्रीन पे आने के बाद जैसा कि अभी आप देख रहे हैं ये जो एक्सेसिबिलिटी की जो सेटिंग थी वो फिलहाल मेरे फ़ोन के अंदर एक्टिवेट हो चुकी है और जो दोनों ऑप्शन मैंने एक्टिवेट किए थे वो भी मुझे प्रॉपरली शो हो रहे हैं। चलिए मैं फिलहाल यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को बताता हूँ जो कि मैंने पहला ऑप्शन यूज़ किया था। जैसे कि अभी आपको यहाँ ग्रीन कलर का जो दिख रहा है वो पहला ऑप्शन है हमारा एक्सेसिबिलिटी मेनू का। चलिए मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एक्सेसिबिलिटी के जो मेनू है वो सारा का सारा शो हो जाएगा, यानी कि आपके फ़ोन की जो शॉर्टकट सेटिंग है वो आपको शो हो जाएंगी। जैसे कि आप अपने फ़ोन के अंदर डायरेक्टली कहीं भी किसी भी मेनू के अंदर किसी भी जगह इन शॉर्टकट्स को यूज़ कर सकते हैं इस ऑप्शन के जरिए। और आप इस सेटिंग के जरिए वॉल्यूम अप और डाउन के बटन को भी यूज़ कर सकते हैं बिना बटन को टच किए। और उसके बाद रिसेंट एप्लीकेशन का जो फीचर है वो भी आप इसके जरिए यूज़ कर सकते हैं काफ़ी ईजिली। एंड उसके बाद यहाँ आप अपने फ़ोन की ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ ब्राइटनेस को मैं कंट्रोल कर रहा हूँ। एंड उसके बाद यहाँ आपको और भी ऑप्शन मिलते हैं जैसे कि क्विक सेटिंग और नोटिफिकेशन और स्क्रीनशॉट वगैरह। जैसे कि अगर आप क्विक सेटिंग पे सेट करते हैं तो आपके जो फ़ोन की क्विक सेटिंग वगैरह है वो ओपन हो जाएंगी बहुत ही ईजिली। तो गाइज ये है पहले ऑप्शन का यूज़। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको सेकंड ऑप्शन का यूज़ बताता हूँ कि आप सेकंड ऑप्शन का यूज़ किस तरह से कर सकते हैं अपने फ़ोन के अंदर। वेल, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं फिलहाल मैं यहाँ चलिए गूगल के अंदर चलता हूँ और गूगल के अंदर जाने के बाद मैं किसी भी आर्टिकल को ओपन कर लेता हूँ। फिलहाल चलिए मैं इस वाले आर्टिकल को ओपन कर लेता हूँ। अब जैसा कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ मैंने एक आर्टिकल यानी कि एक वेबसाइट पर जाके एक आर्टिकल को ओपन कर लिया है। अब गाइस सेकंड ऑप्शन का यूज़ करके जो भी आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है आप उसको काफ़ी ईजिली रीड करवा सकते हैं सेकंड ऑप्शन के जरिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से। तो आपको सिंपली करना क्या है, जो सेकंड ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है। एंड जैसे आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ आपको बॉटम में एक ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको सिंपली अपनी स्क्रीन पे इस तरह से स्वाइप करना है और स्वाइप करने के बाद आपके फोन के अंदर जो भी लिखा हुआ होगा वो सारा का सारा ये रीड करके आपको दिखाई देगा।
O. Para UPI payment or online transaction para milane laga kaisabika. GPay, PhonePe ko pitch kia isa app name.
तो जैसा कि अभी आपने देखा यहाँ इसने सारा का सारा हमें रीड करके दिखा दिया। चलिए मैं यहाँ पर अभी आपको और भी रीड करके दिखाता हूँ। तो, तो गाइस इसके लिए सिंपली आपको फिर से ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और ऑप्शन को सेलेक्ट करने के बाद आपको इस तरह से स्वाइप करना है।
देश भर में जब ऑनलाइन पेमेंट की शुरुआत हुई थी तब यूपीआई पेमेंट करने वाले ऐप लोगों को कैशबैक के रूप में हर पेमेंट पर रुपए देकर लुभा रहे थे।
PhonePe, Paytm
एंड गाइज आप इसको बीच में भी स्टॉप कर सकते हैं। चलिए दोस्तों अभी मैं आपको सेकंड वाले ऑप्शन की और भी बेहतर सेटिंग बताता हूं कि आप इसको और किस तरह से अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको फिर से एक्सेसिबिलिटी सेटिंग का जो मेनू है इसके अंदर आना है और इसके अंदर आने के बाद जो विजन का ऑप्शन है आपको फिर से इसको सेलेक्ट कर लेना है। और इसको सेलेक्ट करने के बाद अभी आपने जो सेलेक्ट टू स्पीड का ऑप्शन सेलेक्ट किया था आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ आपको एक सेटिंग का आइकन देखने को मिलेगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करते हैं तो इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको दो ऑप्शन एक्स्ट्रा मिलेंगे, जिसमें कि एक रीड इन बैकग्राउंड और एक रीड टेक्स्ट ऑन इमेज। जैसे गाइस आप इन वाले ऑप्शन को अगर एक्टिवेट कर देते हैं तो इसको एक्टिवेट करने से ये फायदा होगा कि जब भी आप किसी भी टेक्स्ट को रीड करवाएंगे इस ऑप्शन के जरिए तो आप अपने फ़ोन के अंदर बाकी और भी काम कर सकते हैं और जो बैकग्राउंड में रीडिंग वगैरह है वो चलती रहेगी। और सेकंड ऑप्शन के जरिए अगर आप किसी भी इमेज के ऊपर कोई भी टेक्स्ट लिखा हुआ है, चाहे फिर वो इंग्लिश में हो या फिर हिंदी में हो, आप उसको भी रीड करवा सकते हैं इस ऑप्शन के ज़रिए। एंड गाइस उसके बाद यहाँ आपको थोड़े बहुत ऑप्शन और मिल जाते हैं, जैसे कि आपको टेक्स्ट टू स्पीच सेटिंग अगर आप इस पर सेलेक्ट करते हैं तो इस पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको जो रीड करने की स्पीड है आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं स्पीच रेट के ज़रिए। एंड यहाँ आपको जो पिच का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इसके ज़रिए आप इसकी जो साउंड क्वालिटी है यानी कि जो वॉइस है आप उसको मेल या फीमेल में चेंज कर सकते हैं। खैर आप इसको खुद से ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी आप मुझे बताइए कि आपको Android की ये सेटिंग कैसी लगी, क्या आपको इस सेटिंग के बारे में पहले से पता था? अगर आपको ये सेटिंग अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही साथ मेरे चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।